नमस्ते, वेलकम, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके प्यारे चैनल लक्ष्य विजय में और मैं RAJESH SIR आज एक मई की तिथि से जुड़ी हुई कुछ महत्वपूर्ण घटनाओं के साथ जुड़ गया हूँ। एक मई अगर मैं भारत संघ को लेकर अगर बात करता हूँ, भारत राज्य को लेकर अगर बात करता हूँ, भारत देश को लेकर अगर बात करता हूँ, तो भारत देश के दो महत्वपूर्ण राज्यों का आज गठन किया गया। इनमें से एक का नाम महाराष्ट्र और एक का नाम गुजरात है। इससे पहले एक मई 1960 से पहले ये दोनों ही राज्य महाराष्ट्र और गुजरात के नाम से नहीं जाने जाते थे, बल्कि ये उस जमाने में तत्कालीन समय में बॉम्बे प्रोविंस के तौर पर जाने जाते थे। वो एक अलग विषय है कि बॉम्बे प्रोविंस में दो अलग-अलग भाषाई समुदाय का समूह था। एक क्षेत्र में मराठी भाषा बोलने वाले थे और एक क्षेत्र में कच्छ या गुजराती, कच्छी या गुजराती बोलने वाले लोग थे। जब देश आजाद हुआ, राज्य पुनर्गठन आयोग बना, तो 1960 में ये फैसला किया गया कि इन दोनों ही राज्यों को भाषा के आधार पर दो अलग-अलग अस्तित्व दे दिए जाए। तो अंतिम तौर पर भाषा के आधार पर दो राज्यों का यानी कि बॉम्बे प्रोविंस का विघटन कर दिया गया और दो नए राज्यों का निर्माण किया गया। जैसा मैंने भी आपसे बताया, इस राज्य का, इन दोनों ही राज्यों का निर्माण राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 के तहत किया गया। इनमें से कच्छी और गुजराती भाषा बोलने वालों का प्रदेश गुजरात बना और मराठी और कोंकणी भाषा का प्रयोग करने वाले लोगों का प्रदेश महाराष्ट्र बना। और 1960 से लेकर लगातार एक मई को दोनों ही राज्यों के द्वारा अपने अपने स्थापना दिवस के अवसर पर रंगारंग कार्यक्रम आयोजित करके इसे सम्मान पूर्वक मनाया जाता है। एक मई को अगर हम लोग याद करते हैं तो ये अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस, मजदूर दिवस के रूप में जाना जाता है। मजदूर दिवस की शुरुआत हुई 1986 में अमेरिका से। अमेरिका में हुआ क्या कि मजदूर, मजदूर का मतलब ये मत समझ लेगा कि खाली वो मिट्टी और फावड़ा और गैती और हसिया वाले लोग, इसमें सभी प्रकार के वो लोग हैं जो किसी न किसी के लिए वेतन के तौर पर काम कर रहे हैं, चाहे वो सरकारी नौकर हो, चाहे वो गैर सरकारी नौकर हो, चाहे वो डॉक्टर हो, चाहे वो इंजीनियर हो, चाहे वो मजदूर हो, चाहे वो आईएएस ऑफिसर हो, सब ये सभी के सभी मजदूर की श्रेणी में आते हैं। हुआ ये कि संयुक्त राज्य अमेरिका में जो मजदूरों के प्रति उनके कार्य के घंटे, उनके साथ जो एक प्रकार का वेतन की विसंगति, इन सबको लेकर लगातार असंतोष बढ़ रहा था। 1986 तक आते आते ये संतोष बहुत ज़्यादा बढ़ गया और इतना ज़्यादा कि मजदूर सड़क पर आ गए। उन्हें रोकने के लिए, उनके इस आंदोलन को, उनके विरोध को रोकने के लिए पुलिस के द्वारा गतिविधि की गई, लेकिन इसे रोका नहीं जा सका। अंतिम तौर पर मजदूरों के साथ कुछ नियम बनाए गए, जिनमें कार्य के घंटे, उनके स्वास्थ्य लाभ की दशाएँ, इन सबको जोड़ा गया और तब से लगातार एक मई को मजदूर दिवस के रूप में मनाया जाता है। एक मई से जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण तथ्य और घटनाओं को मैंने आपके सामने रखा। उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो, जिसे हम लोग History of the Day या टुडे इन हिस्ट्री के तौर पर जानते हैं, आपको अच्छा लगता होगा। विभिन्न प्रकार की अलग-अलग जानकारियाँ मैं रोज प्रतिदिन आपके साथ शेयर करता हूँ और अगर आपको ये अच्छा लगता है तो आप चैनल लक्ष्य विजय को सब्सक्राइब कर दें और bell icon को प्रेस करना कतई न भूलें, ताकि इस प्रकार के वीडियो और मेरी लाइव क्लास आपको नियमित तौर पर मिलती रहे और आप ऐसे कई सारे तथ्यपरक जानकारियों को प्राप्त करते रहें। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।